नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। इस वक्त की जो बड़ी खबर आ रही है वो है कर्नाटक से, जहां पिछले कई दिनों से चल रहा ड्रामा आखिरकार खत्म हो गया और बहुमत परीक्षण में चौदह माह पुरानी कुमारस्वामी सरकार गिर गई। गठबंधन सरकार के पक्ष में जहां निन्यानवे वोट पड़े और सरकार के विपक्ष में 105 वोट पड़े। बसपा के विधायक ने विश्वास मत प्रस्ताव में हिस्सा नहीं लिया, वहीं भाजपा के एक विधायक भी इस मौके पर अनुपस्थित थे। विधायकों के इस इस्तीफे से शुरू हुआ राजनीतिक ड्रामा आखिरकार सरकार के गिरने से पहुंच गया। बहुमत खोने के बाद कुमारस्वामी ने अपना इस्तीफा राज्यपाल वजुभाई वाला को सौंप दिया। विश्वास मत के बाद भाजपा के वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने कहा कि यह लोकतंत्र की जीत है। कुमारस्वामी सरकार से लोग त्रस्त थे। कांग्रेस नेता के सी वेणुगोपाल ने कहा कि भाजपा द्वारा सरकार को अनैतिक तरीके से अस्थिर करने के लिए कांग्रेस पूरे देश में प्रदर्शन करेगी। कर्नाटक में सत्ता से हाथ धो बैठी कांग्रेस को अब राजस्थान में भी सरकार गंवाने का डर सताने लगा है। यहाँ विधानसभा चुनावों से लेकर अभी तक कांग्रेस के आला नेताओं का आपसी विवाद खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। वहीं ऐसे में सरकार जनहित के भी कुछ खास काम नहीं कर पाई है। ऐसे में अगर सरकार को बचाए रखना है तो बड़े नेताओं को दिल से एक होना पड़ेगा, न कि लोक दिखावे के लिए, अन्यथा हो सकता है राजस्थान से भी कांग्रेस हाथ धो बैठे।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए fighter News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज़ अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.